हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। मैं KR Saini KR EDUCATION पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, 8th Pay Commission का मुद्दा जो है फिर से गरमाया है और यहाँ पे मोदी जी की सरकार बन चुकी है और कई सारे जो है न्यूज़ चैनल वगैरह, न्यूज़पेपर वगैरह बता रहे हैं कि 3.68 फिटमेंट फैक्टर के साथ में 8th CPC आएगा। तो इसमें जो है कितना न्यूनतम वेतन होगा, केंद्रीय कर्मचारियों को जो है जल्दी यहाँ पे बड़ी खुशखबरी मिल सकती है, क्योंकि दोस्तों सरकार जो है यहाँ पे तीसरी बार रिपीट हुई है और मंत्रिमंडल में कोई बड़ा फेरबदल यहाँ पे नहीं हुआ है। तो यहाँ पे कयास लगाए जा रहे हैं कि जल्दी जो है 8th Pay Commission के रिगार्डिंग कोई ना कोई अपडेट आपको यहाँ पे मिलेगा। और जैसा कि यहाँ पे अलग अलग न्यूज़ चैनल में, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये न्यूज़पेपर में अलग अलग तरीके से है। मोदी 3.0 के गठन के बाद केंद्रीय कर्मचारियों को मिलेगी good news, आठवें वेतन आयोग पर लिया जा सकता है बड़ा फैसला। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं आपको, ये है आपका ये मनी कंट्रोल हिंदी का न्यूज़पेपर है। इसमें देखिए 8th Pay Commission आने, आने से कितना बढ़ेगा केंद्रीय कर्मचारियों का वेतन, ये होगा नया सैलरी स्ट्रक्चर। 4 घंटे पहले का ये अपडेट है, इन्होंने जो है पोस्ट किया। इसके अलावा आपको दिखा देता हूँ, जनसत्ता ने अपने चैनल पे अपडेट किया एक दिन पहले, 8th Pay Commission आठवें वेतन आयोग को कितनी बढ़ेगी सरकारी कर्मचारियों की सैलरी, कब हो सकता है आपका जो है इसका अनाउंसमेंट वगैरह। अब देखिए आगे जो है आप एबीपी न्यूज़ का देख लीजिए, 8th Pay Commission सरकार बनने के बाद अब आठवें वेतन आयोग की तैयारी, सरकारी कर्मचारियों को कितना क्या मिलेगा बेनिफिट वगैरह। और इसमें है मोदी 3.0 के गठन के बाद में केंद्रीय कर्मचारियों को मिलेगी good news, आठवें वेतन आयोग पर लिया जा सकता है बड़ा डिसीजन। अब देखिए ये जो है द इकोनॉमिक टाइम की है, ये 4 दिन पहले की है, ये एक दिन पहले की है। कहने का मतलब सभी जो है न्यूज़ चैनलों पे ये चीज़ खबरों में है और टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे ये चीज़ चल रही है। तो कहीं ना कहीं जो है इंटरनल इसको लेके सरकार जो है यहाँ कोई ना कोई डिसीजन यहाँ पे ले सकती है। और जैसा कि इन न्यूज़ चैनलों में से कई न्यूज़ चैनल कह रहे हैं कि मानसून सत्र का जो यहाँ पे पहला जो मीटिंग होगी कैबिनेट मीटिंग, तो उसी में कोई ना कोई यहाँ पे आउटपुट निकल के आएगा 8th Pay Commission को लेके। तो इनमें से जो है मैं आपको एक न्यूज़ की जो है पूरी अपडेट बता देता हूँ कि क्या कुछ लिखा हुआ है, कितना न्यूनतम वेतन हो सकता है। और देखिए इतने सारे न्यूज़ चैनल में चलने का मतलब यह है कि कहीं ना कहीं जो है इसकी इंटरनल बात चल रही है 8th Pay Commission को लेके। और जैसा कि बताया जा रहा था कि बेसिक और डीए को सरकार मर्ज कर सकती है, जो कि 7th CPC के अंदर एक करोड़, एक करोड़ फॉर्मूले की बात की जा रही थी, जिसमें बिना 10 साल का इंतजार किए उससे पहले ही आपकी बेसिक रिवाइज कर की जा सकती थी। लेकिन डीए जो है आपका 50% पहुंच चुका है और डीए और बेसिक को मर्ज करने की अभी तक कोई भी बात यहाँ पे फिलहाल नहीं चल रही है। तो इसमें जो है सरकार के पास मैंने जैसे कि बार बार कहा था, दो ऑप्शन यहाँ पे हैं कि जैसे कि या तो 8th CPC आए या फिर जो बेसिक डीए मर्ज करे। तो 8th CPC अगर आता है तो इसमें आपको बहुत अच्छा खासा फायदा यहाँ पे होने वाला है। और जैसा कि यहाँ पे खबरों में चल रहा है बहुत जोर शोर से कि आपका जो है 8th Pay Commission यहाँ पे लाया जा रहा है और मानसून सत्र की जो पहली बैठक होगी उसी में कोई ना कोई आउटपुट निकल के आएगा। तो मैं जो है एक आपको एक न्यूज़पेपर की सारी कुछ अपडेट दिखा देता हूँ, उसके अंदर क्या कुछ लिखा हुआ है।
दोस्तों मैंने एबीपी न्यूज़ चैनल जो है उसका पेज ओपन किया है और इस पर देखिए हेडिंग जो लिखी है, 8th Pay Commission सरकार बनने के बाद अब आठवें वेतन आयोग की तैयारी, सरकारी कर्मचारियों की क्या उम्मीद। देखिए यहाँ पे लिखा है और ये जो अपडेट है 9 जून 2024 को ही 9:35 पे जो इसको अपडेट किया गया था। और गवर्नमेंट एम्प्लॉय जनवरी 2016 में सातवें वेतन आयोग लागू किया गया था, इसे 10 साल पूरे होने वाले हैं। अब नई सरकार जल्दी अगले वेतन आयोग का गठन का ऐलान कर सकती है। अब देखिए आगे क्या लिखा है, लोकसभा चुनाव के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लगातार तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली है। उसके साथ कई सरकार के मंत्रियों ने भी शपथ ग्रहण की है। अब देश में आठवें वेतन आयोग को लेकर चर्चा शुरू हो गई है। आठवें वेतन आयोग जनवरी 2026 में लागू होने की संभावना है। केंद्र सरकार हर 10 साल में नया वेतन आयोग लागू करती है। जनवरी 2016 में सातवां वेतन आयोग लागू किया था। ऐसे में नई सरकार अगले वेतन आयोग की तैयारियां जल्द शुरू कर सकती है। इसके आगे लिखा है आठवें वेतन आयोग कब लागू होगा। ये जो है आपको 1 जनवरी 2026 से आपका आठवें वेतन आयोग लागू होगा और नई सरकार जल्द ले सकती है फैसला। हालांकि आठवें वेतन आयोग के गठन और कार्यान्वयन के संबंध में सरकार ने अभी तो कोई भी औपचारिक घोषणा नहीं की है। देखिए बड़ी बात बोली कि औपचारिक घोषणा नहीं की है और यहाँ पे ये संभावना जताई जा रही है। जैसे कि सरकार बन चुकी है, डीए बेसिक को मर्ज नहीं कर रहे हैं, तो आठवां वेतन आयोग जो है यहाँ पे एक ऑप्शन बचता है। अ, सितंबर में सरकार ने कहा था कि आठवें वेतन आयोग की स्थापना को लेकर फिलहाल कोई योजना नहीं है। अब राष्ट्रीय चुनाव समाप्त हो चुका है, ऐसे में प्रबल संभावना जताई जा रही है कि सरकार आयोग के गठन की दिशा में निर्णायक कदम उठा सकती है। आगे लिखा है सैलरी में कितनी बढ़ोतरी हो सकती है उम्मीद, तो जो है इसमें तीन पॉइंट सिक्स एट फिटमेंट फैक्टर की बात की जा रही है। ये फिटमेंट फैक्टर कैसे तय करते हैं इसका अपने को कोई, अ, अंदाज़ा नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो है बता रहे हैं कि आठ हज़ार रुपये आपकी न्यूनतम सैलरी जो है बढ़ सकती है और छब्बीस हज़ार, जैसे कि अभी अठारह हज़ार न्यूनतम वेतन है आपके ग्रुप डी वालों का, तो उसमें आठ हज़ार अगर आप जोड़ते हैं तो छब्बीस हज़ार आपका न्यूनतम वेतन हो जाएगा आठवें वेतन आयोग के बाद में। सातवें वेतन आयोग से चौदह फीसदी बढ़ी थी सैलरी। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि इसके अंदर क्या होता है, बेसिक और डीए को मर्ज करने के बाद में उसके ऊपर एक इंक्रीमेंट लगाते हैं। पिछले वेतन आयोग में चौदह परसेंट का जो है इंक्रीमेंट दिया गया था, उससे अकॉर्डिंग अगर आपका जो है चौदह परसेंट का इंक्रीमेंट दिया जाता है तो आपको बहुत अच्छा खासा फायदा यहाँ पे होने वाला था, होने वाला है। तो ये देखिए यहाँ पे आठवें वेतन आयोग को लेकर सभी न्यूज़पेपर में अलग अलग, अ, टीवी चैनल वगैरह हैं या न्यूज़पेपर है तो अपने अपने जो है पोस्ट वगैरह कर रखी है, तो कहीं ना कहीं इसकी जो है बहुत, अ, प्रबल संभावना जताई जा रही है कि आपका 8th CPC यहाँ पे जल्द लाया जाए। और ये जो है अभी तक सरकार ने इसके ऊपर ऑफिशियल घोषणा नहीं की है, लेकिन चारों तरफ जो है चर्चा का माहौल बना हुआ है कि 8th CPC का कि 8th CPC जल्द यहाँ पे ला सकती है सरकार, क्योंकि सरकार तीसरी बार रिपीट हुई है और केंद्रीय कर्मचारियों की नाराजगी दूर कर सकती है। तो ये थी छोटी सी जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपको वीडियो को like कीजिए, दोस्तों के साथ में share जरूर करें। Thank you.